सिविल लाइन थाना छेत्र के दो अलग-अलग स्थानों पर दो युवा को ने फांसी लगा कर आत्मात्या की आज दोनों का पी-ए-म कर शपरी जनों को सौंप दिया गया है मामले की जांच की जा रही है सिविल लाइन थाना अंतर का दो अलगा लोग स्थानों पर कल देर रात दो युवा को द्वारा अपने घर में फांसी लगाने और आत्म हत्या करने का मामला सामने आया है सिविल लाइन थाना यूगेंदरी सिंग ने बताया कि एहमत पुरोड निवासी 28 वर्शिया आनंद अहरवार ने अपने घर में फांसी लगा ली तो वहीं कुछ देर बाद ही सूचना मिली कि मनीश मीना ने अपने घर में फांसी लगा ली दोनों को जिल अस्पतार लाया गया जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद दोनों को म्रत घोशित कर दिया दोनों का पी-एम कराकर शब परीजनों को सौम दिया है टी-एम ने बताया कि मामले में परीजनों के बयान और पी-एम रिपोर्ट आने के बाद आगे की कारवाही की जाएगी कल सूचना प्राप्ट हुई थी कि एक बैक्ती आनन धायरवार पिता मूल्चन धायरवार अट्थाई साल एहमत पूर रोट का रहने वाला था इसने अग्यात कारणों से अपने घर में फांसी लगा कर आत्मत्या कर ली इस पर से हमने मर्क कायम कर लिया कुछ हमें पश्चाच एक और सूचना प्राप्ट हुई थी कि मनीज मीना पिता स्रीकरस मीना तीस साल ये टीला घेड़ी के रहने वाले थे हिनों ने फांसी लगा के आत्मत्या कर ली थी हम दोनों साबों का पोस्ट मार्टम करा दिया गया है और मर्क कायम करके जांच में ले लिया